नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 22 अगस्त 2023 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है मंगलवार का है। शोभन नाम संवत्सर है। सूर्य का दक्षिणायन चल रहा है। वर्षा ऋतु है। निज श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की छठवीं तिथि है। नक्षत्र चित्रा है। योग शुक्ल है। दिन का जो करण है वो कौलव है और जो रात का करण है वह तैतिल है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट से लेकर दो बजकर पाँच मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर पाँच मिनट से लेकर बारह बजकर तिरपन मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वो शुरुआत होगा दोपहर तीन बजकर इकतालीस मिनट से लेकर पाँच बजकर सत्रह मिनट तक और यमगंड काल सुबह नौ बजकर सत्रह मिनट से लेकर दस बजकर तिरपन मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा संपूर्ण दिन तुला राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा शनि के साथ त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज के दिन मंगल और नेपच्यून का प्रतियोग होने जा रहा है। उसी प्रकार वक्री शुक्र का गुरु के साथ केंद्र योग भी होने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के, के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के लाभ भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके षष्ठ भाव में स्थित मंगल के साथ आपके व्यय भाव का वक्री नेपच्यून प्रतियोग करने जा रहा है। उसी प्रकार आप ही के राशि में स्थित गुरु के साथ आपके चतुर्थ भाव का जो वक्री शुक्र है वह केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफी अच्छी देखी जाएगी। आपके जो मित्र परिवार है उनसे आपको आज के दिन अच्छी मदद मिल सकती है, कुछ अच्छी सलाह मिल सकती है। लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। स्वास्थ्य के बारे में समस्याएं सामने आ सकती है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड महत्वपूर्ण डिसीजन लेते समय बहुत ही ज़्यादा सोच विचार करना आवश्यक होगा। कुल मिला के आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आप के दशम भाव में स्थित वक्री शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है।
आपके पंचम भाव में स्थित मंगल के साथ आपके लाभ भाव का वक्री नेपच्यून प्रतियोग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके तृतीय भाव में स्थित वक्री शुक्र के साथ आपके व्यय भाव का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छी बातें, कुछ बेटर हैपनिंग्स आज के दिन होने की संभावना काफी ज्यादा बन रही है। अगर आप जॉबलेस हो तो जॉब वगैरह मिलने की संभावना भी काफी अच्छी बन रही है। लेकिन अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो यहाँ पर आने वाले दो से तीन दिनों में आपको ध्यान देना होगा। छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है और वो काफी बढ़ भी सकती है। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो बड़े रिस्क आने वाले दो से तीन दिनों में बिल्कुल भी नहीं लेना। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आप के भाग्य भाव में स्थित वक्री शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित मंगल के साथ आपके दशम भाव का वक्री नेपच्यून प्रतियोग करने जा रहा है और आपके द्वितीय भाव में स्थित वक्री शुक्र के साथ आपके लाभ भाव का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है। तो अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो आज का जो दिन है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभदायी साबित होगा। रिलेशनशिप में व्यक्ति और आप में काफ़ी ज़्यादा हार्मनी देखी जाएगी। अगर नई रिलेशनशिप बनाना चाहते हो तो भी आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो लॉन्ग रन में कुछ अच्छे फायदे आपको मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। आपके घर के जो पुरुष वर्ग होंगे उनके स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना आवश्यक है। उनके स्वास्थ्य के बारे में समस्याएं सामने आ सकती है। आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान देना काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। उसी प्रकार आज के दिन आपकी जो स्पेंडिंग रहेगी, जो खर्चे रहेंगे, उस पर थोड़ा सा नज़र रखना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के षष्ठ भाव में स्थित वक्री शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित मंगल के साथ आपके भाग्य भाव का वक्री नेपच्यून प्रतियोग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके राशि में स्थित वक्री शुक्र के साथ आपके दशम भाव का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है महत्वपूर्ण साबित होगा। घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी हार्मनी बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। आपके जो भाई बहन होंगे उनके स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के सप्तम भाव में स्थित वक्री शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित मंगल के साथ आपके अष्टम भाव का वक्री शनि प्रतियोग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में स्थित वक्री शुक्र के साथ आपके भाग्य भाव का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है, थोड़ा एग्जॉस्टिव हो सकते हैं, लेकिन काम होने की संभावना बहुत ही अच्छी बन रही है। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ आपकी हार्मनी भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में आपके जो खर्चे रहेंगे उस पर थोड़ा सा कंट्रोल करना आवश्यक होगा। अनवांटेड खर्चे ज़्यादा हो सकते हैं, ध्यान में रखिए। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिन में आपको घूमना फिरना थोड़ा ज़्यादा हो सकता है।
इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के षष्ठ भाव में स्थित वक्री शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके राशि में स्थित मंगल के साथ आपके सप्तम भाव का जो वक्री नेपच्यून है वो प्रतियोग करने जा रहा है और आपके लाभ भाव में स्थित वक्र शुक्र के साथ आपके अष्टम भाव का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए, खास करके आज का जो दिन है आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं, कुछ इन्वेस्टमेंट हो सकती है। लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है और ये मिसअंडरस्टैंडिंग थोड़ी ज़्यादा भी बढ़ सकती है। आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान देना आवश्यक होगा। आपके मित्र परिवार में जो महिला वर्ग होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है। आपके पंचम भाव में स्थित वक्री शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में स्थित मंगल के साथ आपके षष्ठ भाव का जो नेपच्यून है वह प्रतियोग करने जा रहा है और आपके दशम भाव में स्थित वक्री शुक्र के साथ आपके सप्तम भाव का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए, खास करके आज के दिन आपकी जो एनर्जी ले, लेवल है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी, कॉन्फिडेंस भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। अगर आप शेयर मार्केट में डील करते हो तो लॉन्ग रन में अगर आपने कोई इन्वेस्टमेंट की है तो उसके कुछ अच्छे रिटर्न्स आज के दिन मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर भी जो बातें हैं जैसा आप चाहते हो उस प्रकार से होगी। लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। आने वाले दो से तीन दिनों में दो से तीन दिनों में लोन लेना, पैसे के मामला में जो भी बातें हैं उसी प्रकार किसी को कोई कमिटमेंट प्रॉमिसेस बिल्कुल भी नहीं करना। आपकी जो अंदाज है वो चूक सकते हैं। जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर के जो महिला कर्मचारी होंगे उनसे थोड़ा बचकर रहना होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके चतुर्थ भाव में स्थित वक्री शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित मंगल के साथ आपके पंचम भाव का वक्री नेपच्यून प्रतियोग करने जा रहा है। उस प्रकार आपके भाग्य भाव में स्थित वक्री शुक्र के साथ आपके षष्ठ भाव का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा। काफ़ी ज़्यादा घूमना फिरना हो सकता है, कुछ अच्छे इंट्यूशंस भी आपको आ सकते हैं। घर के जो बुजुर्ग होंगे उनके साथ आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। घर के जो लोग हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। आपके जो मित्र परिवार है उनमें जो पुरुष वर्ग होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। यह तकरार थोड़ी बढ़ भी सकती है। आने वाले दो से तीन दिन में आपके जो पैसे के ट्रांजैक्शन रहेंगे उस पर थोड़ा सा कड़क निगरानी रखना आवश्यक होगा। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके स्वास्थ्य के बारे में भी आने वाले दो से तीन दिन में प्रॉब्लम हो सकते हैं।
इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके तृतीय भाव में स्थित वक्री शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित मंगल के साथ आपके चतुर्थ भाव का वक्री नेपच्यून प्रतियोग करने जा रहा है और आपके अष्टम भाव में स्थित शुक्र के साथ आपके पंचम भाव का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है। बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए आज का। आज के जो दिन है आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। आपके जो मित्र परिवार है उनसे कुछ अच्छी सलाह मिल सकती है। थोड़ा घूमना फिरना भी हो सकता है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय आने वाले दो से तीन दिनों में बिल्कुल भी नहीं लेना। आपके जो सहकर्मी होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। जो वरिष्ठ है उनके साथ भी इसी प्रकार की बातें हो सकती हैं, तो खुद पर कंट्रोल करना आवश्यक होगा। आने वाले दो से तीन दिनों में स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के द्वितीय भाव में स्थित वक्री शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित मंगल के साथ आपके तृतीय भाव का वक्री नेपच्यून प्रतियोग करने जा रहा है और आपके सप्तम भाव में स्थित वक्री शुक्र के साथ आपके चतुर्थ भाव का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छे बेटर हैपनिंग आज के दिन होने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। वहाँ पर के जो सहकर्मी होंगे उनसे आपको काफ़ी अच्छी मदद मिल सकती है। लॉन्ग टर्म में कोई इन्वेस्टमेंट भी हो सकती है, पैसे के कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना, आपके जो निर्णय है वो चूक सकते हैं। उसी प्रकार आपके घर के जो लोग होंगे, खास करके जो पुरुष वर्ग होंगे, उनके स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार आने वाले दो से तीन दिनों में हो सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित वक्री शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित मंगल के साथ आपके द्वितीय भाव का वक्री नेपच्यून प्रतियोग करने जा रहा है और आपके षष्ठ भाव में स्थित वक्री शुक्र के साथ आपके तृतीय भाव का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए। आज आपका कॉन्फिडेंस, आज आज आपकी एनर्जी लेवल काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। काफ़ी रिफ्रेशिंग डे होगा। जो भी काम आप करोगे उसमें सफलता मिलती हुई नजर आएगी। आपका कॉन्फिडेंस इस वजह से काफ़ी अच्छा होता हुआ नजर आएगा। लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा। स्वास्थ्य की समस्याएं सामने आ सकती है। स्वास्थ्य के बारे में अगर किसी भी क्षेत्र से अगर आप पीड़ित हो तो उस बारे में आपको डॉक्टर इलाज करना आवश्यक होगा। उसी प्रकार डॉक्यूमेंट से रिलेटेड किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम आने वाले दो से तीन दिनों में बिल्कुल भी नहीं करना। उसी प्रकार जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहां पर डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड काम पर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक होगा। स्वास्थ्य के बारे में समस्याएं सामने आ सकती हैं।
इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में स्थित वक्री शनि के साथ यह चंद्रमा त्रिकोण योग करने जा रहा है। आप ही के सप्तम भाव में स्थित मंगल के साथ आप ही के राशि में स्थित जो वक्री नेपच्यून है वो प्रतियोग करने जा रहा है और आपके पंचम भाव में स्थित वक्री शुक्र के साथ आपके द्वितीय भाव का जो गुरु है वह केंद्र योग करने जा रहा है। बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए। थोड़ा सा आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा। अनपेक्षित लाभ आज के दिन मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है। आने वाले दो, दो से तीन दिनों में अगर आप विवाहित हैं तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है और ये तकरार बहुत ही ज़्यादा बढ़ सकती है। पैसे के पैसे से रिलेटेड, फाइनेंस से रिलेटेड किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण ट्रांजैक्शन ट्रांजैक्शन आने वाले दो से तीन दिनों में बिल्कुल भी नहीं करना। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। तो दोस्तों, ये था दिनांक 21 अगस्त 2023 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।